नेताजी तो सांसद बन गए, अब बेटा को MLA वाला सीट चाहिए। नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। Bihar के चार विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने को है और इन चार विधानसभा सीटों की बात करें तो उसमें इमामगंज, रामगढ़, बेलागंज और तरारी विधानसभा सीट शामिल है। अब इन चार विधानसभा सीटों पर जिस पर उपचुनाव होने को है, इसमें अगर महागठबंधन की बात करें तो महागठबंधन में सीटों का बंटवारा हो चुका है। तीन सीटों पर राजद चुनाव लड़ेगी, वहीं एक सीट भाकपा माले की झोली में दे दिया गया है। अब कौन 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 से नेता को कहां से टिकट मिलने वाला है, कौन कहां से कैंडिडेट के तौर पर उतरेंगे, ये तो डिसाइड लालू प्रसाद यादव ही करेंगे। हालांकि नेताजी सांसद बन चुके हैं और उनके बेटा अब चाहते हैं कि वो MLA बन जाए, लेकिन होगा क्या वो तो Lalu Yadav ही तय करेंगे। Bihar में होने वाले विधानसभा उपचुनाव के लिए महागठबंधन ने अपनी सीटों का बंटवारा कर लिया है। चार सीटों में से Lalu Yadav की पार्टी आरजेडी तीन पर और भाकपा माले एक पर चुनाव लड़ेगी। इस घोषणा के बाद से ही राजद सुप्रीमो के पास टिकट के लिए अर्जियों की बाढ़ आ गई है। खासकर उन नेताओं के परिवार वाले जो अब सांसद बन चुके हैं, अपने बेटे के लिए टिकट की मांग कर रहे हैं। बता दें कि Bihar में इमामगंज, तरारी, रामगढ़, बेलागंज विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने हैं। ये सीटें तब खाली हुई जब उनके मौजूदा विधायक 2024 के लोकसभा चुनाव में सांसद चुन लिए गए। दिलचस्प बात यह है कि अब ये नेता चाहते हैं कि खाली हुई सीटों पर उनके परिवार के लोग ही चुनाव लड़ें। रामगढ़ सीट से राजद प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह के बेटे सुधाकर सिंह विधायक थे, जो अब बक्सर से सांसद बन गए हैं। और इसी तरह इमामगंज से विधायक जीतन राम मांझी गया से सांसद बन गए। भाकपा माले नेता सुदामा प्रसाद जो पहले तरारी से विधायक थे, अब वो आरा लोकसभा सीट से सांसद बन गए। राजद के अंदरूनी सूत्रों के मुताबिक सांसद बने सुरेंद्र यादव अपने बेटे विश्वनाथ के लिए बेलागंज सीट चाहते हैं। हालांकि राजद इस पर, इस सीट पर किसी और को उतारने पर विचार कर रही है। वहीं रामगढ़ सीट से अपने बेटे सुधाकर के सांसद बनने के बाद राजद प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह अपने दूसरे बेटे अजीत कुमार को चुनाव में मैदान में उतारना चाहते हैं। तीसरी सीट की अगर बात करें तो जिस पर राजद की नजर है वे है इमामगंज। सूत्रों के मुताबिक इस सीट के लिए तीन दावेदार हैं। पार्टी के वरिष्ठ नेता और पूर्व विधानसभा अध्यक्ष उदय नारायण चौधरी और रोशन मांझी दोनों ही इस सीट से चुनाव लड़ने के लिए इच्छुक हैं। रोशन मांझी 2005 में इमामगंज से विधायक पद के उम्मीदवार रह चुके हैं। तीसरा नाम समता देवी का, जो पूर्व में बाराचट्टी के से राजद विधायक थी और पार्टी के पूर्व सांसद और विधायक भगवती देवी की बेटी हैं।
खबर है कि Lalu Yadav अभी तक सांसद बने नेताओं के दबाव में कोई फैसला नहीं ले पाए हैं और अंतिम फैसले से पहले इंतजार कर रहे हैं। अब देखना ये होगा कि लालू और tejashwi yadav परिवार पर दाव लगाने हैं या फिर किसी और पर बाजी लगाकर आगे की सियासी मैदान तैयार करते हैं। तो देखिए, Bihar में 2025 में Bihar विधानसभा चुनाव से पहले Bihar के तीन विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने को है। चूंकि इन तमाम सीटों के जो विधायक थे वो अब सांसद बन चुके हैं 2024 का लोकसभा चुनाव लड़ने के बाद, और अब ये तमाम जो सांसद है वो चाहते हैं कि उनके ही परिवार के लोग यहाँ से विधायक बने और इसके लिए लालू प्रसाद यादव के सामने अर्जियां लगने लगी है। अब इमामगंज, तरारी, बेलागंज और रामगढ़ में किसे सीट मिलने वाला है और किसे टिकट लालू प्रसाद यादव देने वाले हैं तो भविष्य ही तय करेगा। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। आप देखते रहिए News4Nation।